Hello friends, welcome to my youtube channel. मैं हूँ प्रिया, आप सभी को राधे राधे। आज हम पाँच से छः नंबर कान्हा जी के लिए बहुत ही सुंदर सी प्यारी सी पगड़ी और कैप बनाना सीखेंगे इस वीडियो में। ये देखिए, देखने में बहुत सुंदर है, बनाना काफ़ी आसान है। और ये कैप भी देखिए कितनी सुंदर है, लड्डू गोपाल जी के ऊपर बहुत ही सुंदर लग रही है। आपको जो भी सही लगे आप अपने कान्हा जी के लिए बना के उनको पहना सकते हैं। आप चाहो तो पगड़ी भी बना सकते हैं, आप चाहो तो कैप भी बना सकते हैं। ठीक है, मैंने यहाँ पे दोनों बताई है वीडियो में, इसलिए वीडियो शुरू से लेके एंड तक देखिएगा। और फ्रेंड्स, अभी तक आपने ये ड्रेस की वीडियो नहीं देखी है तो ये ड्रेस की वीडियो मेरे यूट्यूब चैनल पर अपलोड हो चुकी है। अगर आपको वो वीडियो देखनी है तो आप मेरे यूट्यूब चैनल पर जाके वीडियो देख सकते हैं। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। अगर आपको मेरी वीडियो हेल्पफुल लगती है तो मेरी वीडियो को लाइक शेयर भी करिएगा। चलिए बनाना शुरू करते हैं। देखिए, लूप बना देंगे और यहाँ पे हमें फिफ्टी फोर चैन चाहिए, चौवन चैन बनानी है। ठीक है, हमें one two three four five six, इस तरह से हम फिफ्टी फोर चैन बना के फिर आपको दिखाते हैं। ये देखिए, हमने चौवन चैन बना ली है। अब यहाँ पे थंब रख लेंगे, थ्री चैन और लेंगे, वन टू थ्री। जो हमने ये थ्री चैन ली है इसको स्किप कर देंगे, हुक पे बल लेना है और चौवनवीं चैन में जो हमारी फिफ्टी फोर चैन है उसमें हुक डाल के डबल क्रोशिया बनाएंगे। ठीक है, हुक पे बल लेंगे, चैन में हुक डालना है, धागा पिक करना है, तीन लूप है, तीन में से दो करेंगे, फिर से धागा लेके दो में से निकाल देंगे। इस तरह से हमें डबल क्रोशिया बनाने और जो हमने तीन चैन स्टार्टिंग में स्किप करी थी उसको भी एक डबल क्रोशिया काउंट करना है। तो हमारे यहाँ पे देखिए फिफ्टी फाइव डबल क्रोशिया बनेंगे। ठीक है, क्योंकि हमने चौवन चैन ली थी, तीन चैन एक्स्ट्रा ली थी, उसको भी एक काउंट करा है डबल क्रोशिया में, तो हमारे फिफ्टी फाइव डबल क्रोशिया बनेंगे, पचपन। और आप ये छः नंबर लड्डू गोपाल जी को भी पकड़े आराम से पहना सकते हैं। अगर आपको सिर्फ पाँच नंबर लड्डू गोपाल जी के लिए बनानी है तो आप यहाँ पे देखिए फोर्टी नाइन चैन लेके तीन चैन एक्स्ट्रा लेके फिर आप बना सकते हैं। फिफ्टी डबल क्रोशिया पे पाँच नंबर लड्डू गोपाल जी के लिए बना सकते हैं। चलिए सभी चैन के अंदर से एक एक डबल क्रोशिया बनाते हुए हम ये फर्स्ट रो कंप्लीट करेंगे। देखिए, हमने एक रो बना के कंप्लीट कर लिया और यहाँ आके धागा कट कर दिया है। अब हमने यहाँ पे ब्लू कलर का धागा ज्वाइन करा है क्योंकि हम एक रो ब्लू कलर से बनाएंगे। ब्लू कलर के हम हाफ डबल क्रोशिया की रो बनाएंगे, डबल क्रोशिया की नहीं बनाएंगे। पहले चैन में धागा ज्वाइन करा है और ये हमारी सीधी साइड है पट्टी की और ये हमारी उल्टी साइड है। ठीक है, आपको ध्यान देना है, धागा यहाँ कट करा है मैंने बनाते हुए और धागा हमने यहाँ पे ज्वाइन करा है इधर की साइड।
यहाँ पे हम दो चैन लेंगे, एक दो, ये हमारा एक हाफ डबल क्रोशिया काउंट होता है। अब दूसरी चैन में से हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे, हुक पे धागा लेंगे, तीन लूप है, देखिए एक दो तीन, तीनों को एक साथ निकाल देंगे। नेक्स्ट वाली चैन में हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे, हुक पे बल लेंगे, चैन में हुक डालना है, धागा पिक करके लाएंगे, तीन लूप होते हैं, तीनों को एक साथ निकाल देना है। तो इस तरह से हमें हाफ डबल क्रोशिया बनाना है। देखिए हमने बना के धागा कट कर दिया है। अब अपना फिर से पिंक कलर का धागा यहाँ पे ज्वाइन कर दिया सीधी साइड पे, ठीक है। यहाँ धागा कट करा है और यहाँ से धागा ज्वाइन करा है। और यहाँ पे हमने थ्री चैन लेनी है, वन टू थ्री, ये डबल क्रोशिया बन गया हमारा। सभी चैन के अंदर से एक एक डबल क्रोशिया बनाना है, जैसे कि हमने पहली रो में बनाया था, ठीक है। पचपन के ऊपर हमारे पचपन ही डबल क्रोशिया बनेंगे। देखिए एक रो हमने पिंक से बनाई और एक रो हमने ब्लू कलर से बनाई, ये हमारी हाफ डबल क्रोशिया की रो है। और एक रो हम पिंक से पूरी बनाएंगे, ठीक है। तीन रो बना के हम ये कंप्लीट कर लेंगे। देखिए हमने एक सीधी पट्टी बना के तैयार कर ली है, ठीक है। यहाँ पे हमने धागा कट कर दिया है। ये हमारी तीन रो बनी है, एक दो तीन। अब हमें क्या करना है, इस तरह से पगड़ी की शेप देनी है। आप अपने लड्डू गोपाल जी के हेड पे नाप के देख लीजिए, ठीक है। इस तरह से हमें पगड़ी की शेप देनी है। आप पहले इस तरह से साइज देख लेना कितना आएगा उनके सर पे, फोरहेड पे। और यहाँ पे हम ये डिजाइन डालेंगे, आप निशान लगा लीजिएगा। तो हम ये डिजाइन इधर की तरफ बनाएंगे। देखिए ये डिजाइन इधर की साइड है, ना कि इधर की साइड है। आप चाहो तो इधर की साइड भी बना सकते हैं, मैंने ये इधर की साइड बनाया है। तो हम यहाँ से ये बनाना शुरू करेंगे। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस डबल क्रोशिया छोड़ देंगे। उसके बाद हुक को डाल के यहाँ पे हम धागा ज्वाइन करेंगे। धागा ज्वाइन कर दिया हमने, एक चैन ले ली, ये हमारी स्लिप चैन हो गई। अब हुक पे बल लेंगे, देखिए एक दो तीन डबल क्रोशिया छोड़ेंगे, एक दो तीन, तीन के बाद जो स्पेस है यहाँ पे हमें डबल क्रोशिया बनाने हैं। देखिए चैन से हमने धागा लॉक कर दिया स्लिप चैन से। फिर हुक पे बल लेंगे, एक दो तीन डबल क्रोशिया छोड़ के इस वाले स्पेस में हुक डाल के यहाँ पे हमें नाइन डबल क्रोशिया बनाने। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और ये नौ।
ठीक है, 9 डबल क्रोशिया बनाए। उसके बाद देखिए फिर से 1 2 3 डबल क्रोशिया छोड़ेंगे और उसके बाद जो स्पेस है यहाँ पे हमें स्लिप चैन से ज्वाइन करना है, पीछे वाले लूप में से निकाल देंगे। एक चैन लेके धागा कट करेंगे। देखिए हमने ब्लू कलर का धागा ज्वाइन कर लिया है। कहाँ से करना है मैं आपको बता देती हूँ। देखिए जहाँ से हमने ये पहले पिंक कलर का धागा ज्वाइन करा था, देखिए यहाँ पे हमने स्लिप चैन करी थी, उसके बाद हमने जो पहला डबल क्रोशिया बनाया था, ठीक है, जो स्पेस में हमने 9 डबल क्रोशिया बनाए थे उसका पहला डबल क्रोशिया में से हमें धागा ज्वाइन करना है चैन के अंदर से। अब यहाँ पे हमें देखिए 1 2 3 4 5 चैन बनानी है। फिर हुक पे देखिए 1 2 3 बार बल लेंगे और सेम चैन के अंदर से ही धागा पिक करके लाएंगे और दो दो करते हुए लूप निकालेंगे। 3 बार हमने बल लिया है तो 3 बार करके हम लूप निकालेंगे, ठीक है, दो दो करते हुए। देखिए धागा लेंगे हुक पे, 2 लूप निकालेंगे, फिर धागा लेंगे, 2 लूप निकालेंगे, फिर धागा लेंगे, 2 लूप निकालेंगे। और ये लूप हम हुक पे रहने देंगे, इसे कंप्लीट नहीं करना है। अब देखिए हुक पे हम 2 बार लूप लेंगे, 1 और ये 2। अब जो हमारी दूसरी चैन है उसमें हुक डाल के धागा पिक करेंगे। अब हमने 2 बार लूप लिए हैं तो 2 बार हमें लूप निकालने हैं, ठीक है। धागा लिया हुक पे, 2 लूप निकाले पहले, फिर दूसरी बार में भी 2 लूप निकाले, 3 लूप हो गए हुक के ऊपर। 1 2 बार बल लेंगे और सेम चैन के अंदर से दूसरी चैन के अंदर से एक बार स्टिच और बनाएंगे इस तरह से, ठीक है। एक चैन के अंदर से हम 2 बार स्टिच बना रहे हैं, दूसरी चैन के अंदर से 2 बार और तीसरी चैन के अंदर से भी 2 बार बनाना है। अब की बार हम देखिए एक बार बल लेंगे और तीसरी चैन में हुक डालना है, धागा पिक करके लाना है। तो यहाँ पे हमें देखिए एक बारी लूप निकालना है, ठीक है। एक बार हमने बल लिया तो एक बार ही लूप निकालना है, 2 लूप। देखिए इस तरह से मैं आपको दोबारा दिखा देती हूँ। बल लेंगे, तीसरी चैन में हुक डालना है और ये 2 लूप एक बार में निकाल देंगे। ये जो हमारे 2 लूप दिख रहे हैं, धागा लेंगे इस तरह से, हमें दो दो करते हुए लूप निकालने होते हैं। अब हुक पे हमारे पास 1 2 3 4 5 लूप हो गए। फिर से एक बार और बनाएंगे तीसरी चैन के अंदर से, धागा लेंगे, 2 लूप निकाल देंगे, ठीक है। 3 चैन के अंदर से हमने 6 बार स्टिच बनाई है, एक चैन के अंदर से 2 बार, फिर दूसरी चैन के अंदर से 2 बार, फिर तीसरी चैन के अंदर से 2 बार। अब हुक पे धागा लेंगे, दो दो करते हुए सारे लूप निकाल देंगे।
धागा लिया, दो लूप निकाले, धागा लिया, दो लूप निकाले, धागा लिया, दो लूप निकाले, धागा लिया, दो लूप निकाले। फिर एक, दो, तीन, चार चैन बनाएंगे और जो पहला स्पेस है दूसरा और पहले वाले के बीच में जो जगह होती है वहाँ पे हुक डाल के सिंगल क्रोशिया बना देंगे। फिर दूसरे तीसरे के बीच में जो स्पेस है उसमें हुक डाल के सिंगल क्रोशिया बना देंगे। ठीक है, सभी स्पेस के बीच में हुक डाल के सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। इससे क्या होगा, हमारा हुक नीचे की तरफ चला जाएगा इस तरह से। अब देखिए हमें क्या करना है, जो हमारा ये लास्ट वाला डबल क्रोशिया था ये, इसकी हम दो चैन उठाएंगे, धागा पिक करेंगे, दो लूप है, दो में से एक कर देंगे, सिंगल क्रोशिया बनाया। अब जो हमारी फोर्थ चैन है यहाँ पे हमें स्लिप चैन से ज्वाइन करना है। ये हमारी एक पेटल बन गई। जैसे कि हमने ड्रेस में बनाई है पेटल, सेम वैसे ही बनेगी। ठीक है, तीन चैन के ऊपर हमारी एक पेटल बनेगी, एक पत्ती बनेगी, तो इसीलिए हमने यहाँ पे नौ डबल क्रोशिया बनाए थे। नौ के ऊपर हमारी तीन पेटल बनेगी, तीन के ऊपर एक बनी, फिर तीन के ऊपर एक बनी, फिर तीन के ऊपर एक। इसी तरह से हमें पांच चैन लेनी है, एक, दो, तीन, चार, पाँच। तीन बार बल लेंगे, सेम चैन के अंदर से दो दो करते हुए लूप निकालना है। अब नेक्स्ट वाली चैन में डालेंगे दो लूप लेके। ठीक है, अब तीसरी चैन के अंदर से बनाएंगे। जितने हमारे स्टिच होती है उतनी हमारे ये हुक पे लूप होते हैं। छः हमने स्टिच बनाई है तो छः लूप है हमारे पास। धागा लेके जाएंगे ऊपर की तरफ, देखिए धागा लिया, दो लूप निकालेंगे, ऊपर की तरफ पहुंचेंगे। इस तरह से हम देखिए ऊपर की साइड आ गए। अब हमें ऊपर आके एक, दो, तीन, चार चैन लेनी है और सभी के बीच में एक एक सिंगल क्रोशिया बनाना है। ठीक है, बनाते हुए नीचे की तरफ आएंगे और, और जो हमारी नेक्स्ट वाली चैन है वहाँ पे हमें स्लिप चैन से ज्वाइन करना है। चलिए मैं तीन पेटल बना के फिर आपको दिखाती हूँ। देखिए हमारी तीन पेटल बन गई। अब इसको ज्वाइन कर देंगे, सेम चैन के अंदर से स्लिप चैन से हम इसे ज्वाइन कर देंगे और एक चैन लेके धागा कट करना है। देखिए अब आप इसको अपने लड्डू गोपाल जी के हेड पे लगा के नाप के फिर आप इस तरह से इसको पगड़ी का शेप दे के देखिए क्रॉस में रखेंगे और इस वाली साइड को हम इधर की तरफ सिल देंगे और इस वाली साइड को हम इधर की तरफ सिल देंगे। ऐसे करते हुए पहले हम यहाँ सिलेंगे, फिर हम यहाँ पे बीच में सिल देंगे। तो ये हमारी ये पगड़ी का देखिए लुक हो जाएगा।
आप इसे अपने हिसाब से डेकोरेट कर सकते हैं, जैसे कि हमने इसको कर रखा है। देखिए हमने अंदर की तरफ भी सिला हुआ है, यहाँ से पीछे की तरफ, फिर हमने बीच में, और फिर यहाँ पे जो थोड़ा सा गैप होता है उसको भी सिल देना है। इससे क्या होगा, बिल्कुल मजबूत हो जाएगी, कहीं से ये हमारा गैप नहीं दिखेगा, हवा नहीं लगेगी लड्डू गोपाल जी के सर पे। ठीक है, आप अपने हिसाब से डेकोरेट कर सकते हैं। चलिए अब मैं आपको कैप बनाना भी बताती हूँ। इस तरह से क्रॉस में रखना है धागा फिंगर पे और ऐसे ही हमें बाहर की तरफ ही निकालना है। ठीक है, क्रॉस में ही निकालना है फिंगर से बाहर। और जो हमारा ये वाला धागा है इसको देखिए रिंग में इस तरह से लेके आएंगे और इस वाले को हम यहाँ पे इस तरह से पकड़ेंगे और यहाँ पे हम थ्री चैन बना देंगे, एक दो तीन। तो ये हमारा एक डबल क्रोशिया काउंट होगा। और देखिए ये रिंग थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा लग रहा है तो इसको थोड़ा सा खींच के छोटा कर देंगे ताकि बनाने में आसानी हो जाए हमें। एक हमारा डबल क्रोशिया बन गया। सेम रिंग के अंदर से हमें देखिए डबल क्रोशिया बनाने हैं ट्वेंटी, बीस डबल क्रोशिया बनाने हैं इस रिंग के अंदर से। जो तीन की चैन ली है उसको भी एक काउंट करना है, एक और दो जो हमने अभी बनाया है, ये तीन चार पाँच, और इसी तरह से हम ट्वेंटी डबल क्रोशिया बना लेंगे। ये हमारे बीस डबल क्रोशिया बन गए। अब इस वाले धागे को खींच के जो हमारा ये बीच में सर्कल खुला हुआ है, ओपन है, इसको हम बंद कर देंगे। जितना हो पाएगा उतना हम बंद कर पाएंगे। ठीक है, बंद कर देंगे इतना। और जो हमारा पहला डबल क्रोशिया है उसके थर्ड चैन में ज्वाइन कर देंगे। ये हमारा फर्स्ट रो कंप्लीट हो गया है। थ्री चैन लेनी है। अब सभी चैन के अंदर से हमें एक एक डबल क्रोशिया बनाना है। ट्वेंटी के ऊपर हमें ट्वेंटी ही डबल क्रोशिया बनाने हैं। और फ्रेंड्स अगर आपको छः नंबर लड्डू गोपाल जी के लिए बनाना है तो आप देखिए ट्वेंटी टू डबल क्रोशिया से शुरुआत करिएगा। यहाँ पे हमने बीस बनाए और छः नंबर लड्डू गोपाल जी के लिए बाईस डबल क्रोशिया बनाइएगा। और सेम वैसे ही बनाते जाएंगे जैसे हम इसमें बना रहे हैं। बाईस के ऊपर हमें बाईस ही डबल क्रोशिया बनाने होंगे। ठीक है, जैसा हम इस पे बीस पे बीस बना रहे हैं। चलिए राउंड कंप्लीट करेंगे। सेकंड रो कंप्लीट हो गई है, थर्ड चैन में ज्वाइन कर देंगे। थ्री चैन लेनी है। ये हमारा डबल क्रोशिया काउंट होगा। दूसरे चैन के अंदर से एक बार, और इसी तरह से हमें देखिए तीसरी रो में भी बीस के ऊपर बीस ही डबल क्रोशिया बनाने हैं। हमें टोटल फोर रो बनानी है। ठीक है, एक दो हमारी बन चुकी है, तीसरी रो स्टार्ट हो गई है और चौथी रो भी हमें सेम ऐसे बनानी है, बीस के ऊपर बीस डबल क्रोशिया। और अगर आप छः नंबर लड्डू गोपाल जी के लिए बनाओगे तो आप पाँच रो बनाइएगा। यहाँ पे हम पाँच नंबर लड्डू गोपाल जी के लिए चार रो बना रहे हैं, आप छः नंबर लड्डू गोपाल जी के लिए पाँच रो बनाइएगा। चलिए हम ये चार रो बना के फिर आपको दिखाते हैं।
फोर रो बना के हमने कंप्लीट कर लिया है। और देखिए यहाँ पे हमने पिंक कलर का धागा भी ज्वाइन कर दिया है। थ्री चैन लेंगे, वन टू थ्री, ये हमारा डबल क्रोशिया काउंट होगा। दूसरी चैन के अंदर से एक, सॉरी सेम चैन के अंदर से एक बार और बनाएंगे, दो हो गए। इस रो में हमें देखिए फिफ्थ रो में क्या करना है, सभी चैन के अंदर से हमें दो दो डबल क्रोशिया बनाने हैं। इस तरह से चैन में हुक डालेंगे एक बार, फिर सेम चैन के अंदर से ही एक और बना देंगे। सभी चैन के अंदर से दो दो कम दो दो डबल क्रोशिया बनाते हुए कंप्लीट करेंगे। देखिए हमने राउंड बना के कंप्लीट कर लिया है। और हमने यहाँ पे देखिए ये सिक्सटी चैन बनाई है, साठ, ठीक है। आप इस तरह से नाप के चैन बना सकते हैं और थोड़ी एक्स्ट्रा ही बनाइएगा, ठीक है। इस तरह से नाप के और थोड़ी एक्स्ट्रा होनी चाहिए। अब इसको हम देखिए इस तरह से जो हमारी ये सेकंड रो है वहाँ से हम दो डबल क्रोशे के नीचे हुक डालेंगे और इस तरह से निकाल देंगे। ऐसे करते हुए हम इसे यहाँ पे एक छोटा सा बो बना देंगे। थोड़ी बड़ी ही चैन बनाइएगा ताकि बनाने में आसानी होगी और जो एक्स्ट्रा होगी वो बाद में कट भी सकती है चैन। आप सिक्सटी की जगह सिक्सटी फाइव चैन ले लीजिएगा, ठीक है, ताकि आपको बो बनाने में आसानी हो जाएगी। इस तरह से ही हमारा आ जाएगा। अच्छे से सेट कर देंगे और कैप को गोलाई दे देंगे।
छोटा सा ही बो बनाना है, ज़्यादा बड़ा नहीं बनाना है। और यहाँ पे जो एक्स्ट्रा चैन है वो हम बाद में कट कर देंगे, धागा भी जो ये लटक रहे हैं इसको आप कट करके, और यहाँ पे आप स्टोन वगैरह पेस्ट करके डेकोरेट कर सकते हैं। चलिए मैं धागे वगैरह कट कर देती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, हमारा पूरा सेट बनके तैयार हो गया है, जिसमें कोटी है, पजामी है, पगड़ी है और कैप है। ठीक है। और फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप मेरे अपने लड्डू गोपाल जी के लिए ये ड्रेस बना के उनको पहना सकते हैं। और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.